रोट बदलवाने में ग्रहमिन अलाकों में क्या हालात हैं, किस सरा से छोटे दुकानदारों, किसानों तक, बैंकों और डागघरों की पहुँच हैं, क्या लोगों को वाकई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा हैं या फिर विमुद्री करण के शुरुआती दौर के साथ अ इनकी ये छोटी सी दुकान है, किराना समान के साथ ये चाय भी बीशते हैं, मंजुनात की रोज की दुकानदारी 2000 तक की हो जाती है, जब पुराने 500,000 के नोट अमाने घोशित हुए तब मंजुनात के पास 500 के नोट थे, लेकिन मंजुनात जरा भी परिशान नहीं हुए और अपने बचत खाते में नोट जमा किये और जरुवत का पैसा बैंक से निकाल लिया दुसरे दुकानदारों का व्यपार भी अपनी रफ्तार ले चुका है। साथी गांवालों के साथ किसानों का भी मानना है कि व्यमुद्री करण की इस पहल से उन्हें कोई खास परिशानी का सामना नहीं करना पड़ा। बैंक हातों के जरीए किसानों ने आसानी से ज़रू पूरी तरह से काले धन के इस जंग के बारे में जानती और समस्ती भी हैं। काला धन और भ्रष्टाचार सीधे गरीबों को प्रभावित करता है। वज़े यही है कि शार्दा अम्मा भी काले धन के खिलाफ इस जंग में साथ हैं। उतन हली गाउंस से दो किनो मीटर दूर नजदी की बैंक शाखा में लोग बिना किसी लंबी कतार के अपने खातों से लेंदेन कर रहे हैं। स्टेट बैंक अफ मैसूर के इस शाखा में पंद्रह सो जंधन खाते हैं। बिमुंत्री करण के बाद ये शाखा बड़ी आसानी के साथ लोगों के लिए तयार है और लोगों ने बड़ी ही सहुलियत के साथ अपने पुराने नोट यहां आकर बतले। आले धन के खिलाफ की जंग में मुच्ताइद खड़े हुए निजर आ रहे हैं।